Saviour Academy YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपके सामने लेकर आया हूँ कक्षा दस केमिस्ट्री का चैप्टर नंबर वन। बच्चों, चैप्टर का नाम है रासायनिक अभिक्रिया एवं उनके प्रकार। ये इस चैप्टर की बच्चों हमारी सेकंड वीडियो है। फर्स्ट वीडियो में हमने जाना था कि रासायनिक अभिक्रियाएं किसे कहते हैं और इसे किस तरीके से बैलेंस करते हैं। तो आज जानते हैं बच्चों, आज का हमारा टॉपिक रहेगा कि रासायनिक अभिक्रियाएं कितने प्रकार की होती हैं। तो बच्चों, जैसा कि आप देख रहे हैं, पहली अभिक्रिया जिसका नाम है संयोजन अभिक्रिया। कौन सी अभिक्रिया बच्चों? संयोजन अभिक्रिया। इस अभिक्रिया को हम योगात्मक अभिक्रिया भी कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों? योगात्मक अभिक्रिया भी कहते हैं। और आप सभी जानते हैं कि योग का मतलब क्या होता है कि जब हम किसी भी नंबर को ऐड करते हैं, मान लीजिए आप दो या दो से ज़्यादा नंबरों को ऐड करें तो ऐड करने पर हमेशा एक ही नंबर आता है। मान लीजिए आपने टू और थ्री को ऐड किया तो टोटल जो आएगा बेटा आपका कितना आएगा? फाइव आएगा। और फाइव कैसा नंबर है? एक सिंगुलर नंबर है। ठीक उसी प्रकार बेटा वे अभिक्रियाएं जिनमें दो या दो से अधिक अभिकारक, दो या दो से अधिक अभिकारक मिलकर एक उत्पाद बनाते हैं, वे अभिक्रियाएं आपकी संयोजन अभिक्रियाएं या योगात्मक अभिक्रियाएं कहलाती हैं। रिएक्शन में आप देख रहे हैं बच्चों, ए प्लस बी, एरो से पहले आपके दो लिखे गए हैं जिन्हें हम अभिकारक कहते हैं, ए प्लस बी, और एरो के बाद जो बना है बच्चों वो है आपका सी, यानी कि ए और बी ने मिलकर एक नया प्रोडक्ट बनाया जिसे हम क्या कहते हैं बच्चों? सी। तो इस प्रकार की अभिक्रियाएं जिनमें एरो से पहले बच्चों दो या दो से ज़्यादा अभिकारक होंगे, किंतु एरो के बाद आपका केवल एक ही प्रोडक्ट होगा। इस अभिक्रिया की खास बात बच्चों ये रहेगी कि एरो के बाद केवल एक ही प्रोडक्ट बनेगा। जैसे आप देख सकते हैं मैंने एग्जाम्पल्स में दिया है कोयले का दहन, आप रिएक्शन छोड़ दीजिए, लेकिन अगर हम देखें एरो के बाद सी ओ टू बना है जो कि एक प्रोडक्ट है, सी ओ टू के बाद कोई प्लस या माइनस में कोई दूसरा कंपाउंड नहीं है, तो सी ओ टू कोयले का दहन भी कैसी अभिक्रिया है बच्चों? संयोजन अभिक्रिया है। पॉइंट नंबर टू अगर हम देखें जल का निर्माण, तो क्या बना है बच्चों? एच टू ओ बना है। क्या बना है? एच टू ओ। इस रिएक्शन को आप देखें तो two H two plus O two और एरो के बाद बना है बच्चों टू एच टू ओ, यानी कि केवल एक ही मॉलिक्यूल, दो मॉलिक्यूल्स बने एच टू ओ के, और जो प्रोडक्ट है आपका वो केवल एक ही है बच्चों। क्या है? एक ही है। तो हम बात कर रहे थे बच्चों संयोजन अभिक्रिया की। तो संयोजन अभिक्रिया किसे कहते हैं, इसे आप एक बार फिर समझ लीजिए। मैंने बताया था कि ऐसी अभिक्रियाएं, ऐसी अभिक्रियाएं जिनमें दो या दो से ज़्यादा अभिकारक एक साथ रिएक्शन करते हैं और आपका कोई नया प्रोडक्ट बनाते हैं। कोयले का दहन, जल का निर्माण, बिना बुझा चूना। देखें एरो से पहले बीच में बच्चों प्लस लगा हुआ है, इसका मतलब ये दो अलग अलग कंपाउंड है और एरो के बाद एक ही कंपाउंड बना है सी ए ओ एच का होल ट्वाइस, मतलब ये कोई एक ही कंपाउंड है, एक ही उत्पाद है। अर्थात ऐसी अभिक्रियाएं जिनमें एरो के बाद यानी कि जो प्रोडक्ट होगा वो केवल एक ही बनेगा, वो कहलाती हैं आपकी संयोजन अभिक्रियाएं। एक बार बच्चों फिर देख लेते हैं।
मैंने बताया था आपको कि संयोजन अभिक्रिया किसे कहते हैं। ऐसी अभिक्रिया जिसमें दो या दो से अधिक अभिकारक मिलकर एक नया उत्पाद बनाते हैं, वो कहलाती है आपकी संयोजन अभिक्रिया। पॉइंट नंबर टू बच्चों आपके सामने है, जिसमें हमने बात करेंगे उष्माक्षेपी अभिक्रियाओं की। बच्चों उष्मा के आधार पर अभिक्रियाएं दो प्रकार की होती हैं। नंबर वन उष्मा क्षेपी, नंबर दो उष्मा शोषी। यानी कि ऐसी अभिक्रिया जिसमें उष्मा का शोषण होगा वो अभिक्रिया कहलाएगी बच्चों उष्मा शोषी। और उष्माक्षेपी ऐसी अभिक्रिया जिनमें उष्मा का उत्सर्जन होगा, यानी कि उष्मा हमें मिलती है। तो आप डेफिनेशन में देख रहे हैं बेटा, वे अभिक्रियाएं जिन अभिक्रियाओं में उत्पाद के साथ उष्मा भी मिलती है। क्या मिलती है बच्चों? उष्मा भी मिलती है, तो उष्माक्षेपी अभिक्रिया कहलाती है। जैसे आप किसी भी ईंधन का दहन करते हैं, आप मैथेन का दहन कीजिए, एलपीजी का दहन कीजिए, सीएनजी, पेट्रोल, डीजल, सभी के दहन से जो अभिक्रियाएं होती हैं उनसे उष्मा प्राप्त होती है और सभी गैसों के दहन की अभिक्रिया उष्माक्षेपी अभिक्रिया कहलाती है। जैसे देखें बच्चों, प्राकृतिक गैस का दहन, प्राकृतिक गैस का दहन, दहन मतलब बच्चों जलाना, यानी कि जलाने के लिए क्या चाहिए आपको? ऑक्सीजन। क्या चाहिए? ऑक्सीजन। तो किसी भी पदार्थ का दहन करने पर आप देख रहे हैं बच्चों उष्मा, और किस साइन के साथ लिखी हुई है? प्लस साइन के साथ। तो इस रिएक्शन की सबसे खास जो पहचान है बच्चों वो यही रहेगी कि उष्माक्षेपी वे अभिक्रियाएं कहलाती हैं जिनके राइट हैंड साइड में उष्मा दी जाए और वो उष्मा किस में होगी? प्लस में। किस में होगी बच्चों? प्लस में। यानी कि वे अभिक्रियाएं जिन अभिक्रियाओं में उत्पाद के साथ उष्मा का भी उत्सर्जन होता है, उष्माक्षेपी अभिक्रियाएं कहलाती हैं। इसी के साथ अगर आपसे पूछा जाता है कि उष्मा शोषी अभिक्रियाएं किसे कहती हैं, तो हम बता सकते हैं कि जिन अभिक्रियाओं में उत्पाद के साथ साथ उष्मा का अवशोषण होता है या उष्मा ली जाती है, वो अभिक्रियाएं उष्मा शोषी अभिक्रिया कहलाती हैं। तो बेटा उष्माक्षेपी अभिक्रिया का मैंने आपको सिंपल सा उदाहरण बताया है। जितनी भी आपकी दहन अभिक्रियाएं हैं, और तो और आपका जो पाचन क्रिया है वो भी उष्माक्षेपी अभिक्रिया है, उससे भी ऊर्जा निकलती है जिससे हमारे दैनिक कार्य होते हैं। यानी कि हमारे शरीर को जो ऊर्जा मिलती है वो भोजन के पाचन से मिलती है। पॉइंट नंबर नेक्स्ट बेटा अगर आप देखें तो पॉइंट नंबर नेक्स्ट है बच्चों आपका वियोजन की अभिक्रियाएं। कौन सी अभिक्रियाएं? वियोजन की अभिक्रियाएं। वियोजन की अभिक्रियाएं। तो ऐसी अभिक्रिया बच्चों, अभिक्रियाएं होती हैं उत्कर्मणीय और अनुत्कर्मणीय। कौन सी होती हैं? उत्कर्मणीय और अनुत्कर्मणीय। उत्कर्मणीय अभिक्रियाएं वे होती हैं जिनमें अभिकारक से उत्पाद भी बन सकता है और उत्पाद से अभिकारक भी बन सकता है। और अनुत्कर्मणीय अभिक्रियाएं जो होती हैं बच्चों, वो ऐसी होती हैं जिनमें अभिकारक से केवल उत्पाद बन सकता है, उत्पाद से अभिकारक नहीं बन सकता। इनका सबसे अच्छा उदाहरण आप समझने का प्रयास करें बच्चों, मैं समझने के लिए बता देता हूं आपको। अनुत्कर्मणीय अभिक्रियाएं कौन सी होती हैं। मान लीजिए बच्चों आपने दूध को दही में कन्वर्ट कर दिया, यानी कि आपने दूध से दही बना लिया, तो ऐसी आपके पास अभी तक कोई अभिक्रिया नहीं है कि आप दही से वापस दूध बना सकें। तो इस प्रकार की अभिक्रियाएं क्या कहलाती हैं? अनुत्क्रमणीय अभिक्रियाएं कहलाती हैं। क्या कहलाती हैं? अनुत्क्रमणीय अभिक्रियाएं कहलाती हैं। यानी कि ऐसी अभिक्रिया जिनमें अभिकारक से केवल उत्पाद बनता है, अनुत्क्रमणीय अभिक्रियाएं कहलाती हैं। उत्क्रमणीय अभिक्रिया, जैसे बच्चों आपने देखा होगा मार्केट में मिल्क का पाउडर आता है, दूध पाउडर आता है, तो आप देखते होंगे कि पहले मिल्क से क्या बनाया गया था, पाउडर बनाया गया था, यानी कि मिल्क से पाउडर बना तो पाउडर क्या हुआ बच्चों आपका उत्पाद, और फिर जरूरत पड़ने पर उत्पाद से फिर दोबारा से अभिकारक बना लिया जाता है, मतलब पाउडर से दोबारा से मिल्क कन्वर्ट कर लिया जाता है। तो बच्चों रासायनिक अभिक्रियाएं डायरेक्शन के आधार पर दो प्रकार की होंगी, उत्कर्मणीय और अनुत्कर्मणीय। तो आप ध्यान रखें अनुत्कर्मणीय और उत्कर्मणीय। तो बच्चों हम बात कर रहे हैं वियोजन अभिक्रिया की। किसकी बच्चों? वियोजन अभिक्रिया की। तो बच्चों वियोजन अभिक्रियाएं उत्कर्मणीय अभिक्रियाएं होती हैं, इस बात का आप ध्यान रखेंगे। वियोजन अभिक्रियाएं कौन सी अभिक्रियाएं होती हैं बच्चों? उत्कर्मणीय अभिक्रियाएं होती हैं। तो उत्कर्मणीय अभिक्रिया का जो साइन होता है वो कुछ इस तरीके से होता है बच्चों, आपने देखा होगा। तो उत्कर्मणीय अभिक्रियाएं बेटा, अभिक्रियाएं दो प्रकार की होती हैं, या तो वियोजन होती हैं या अपघटन होती हैं। दोनों का मतलब ही टूटना होता है। वियोजन का मतलब भी बच्चों और, और अपघटन का मतलब भी कि जब एक पदार्थ दो भिन्न भिन्न पदार्थों में कन्वर्ट होता है तो वो कहलाता है आपका वियोजन या अपघटन। अगर आपकी अभिक्रिया उत्कर्मणीय है तो वह अभिक्रिया आपकी वियोजन कहलाती है, लेकिन अगर आपकी अनुत्कर्मणीय अभिक्रिया होती है तो वो अभिक्रिया आपकी अपघटन कहलाती है। चलिए आपको कंफ्यूजन ना करते हुए इस टॉपिक को एक बार दोबारा से स्टार्ट करते हैं बच्चों। तो वियोजन अभिक्रियाएं क्या होती हैं वो देखेंगे। बेटा वियोजन का मतलब होता है कि योगात्मक अभिक्रिया की या संयोजन अभिक्रिया की जस्ट अपोजिट अभिक्रिया है। मतलब संयोजन अभिक्रिया में क्या होता था कि एरो के बाद एक ही प्रोडक्ट बनता था, लेकिन यहाँ पर एरो के बाद एक प्रोडक्ट होगा, एरो से पहले सॉरी बच्चों, और एरो के बाद दो प्रोडक्ट होंगे। यानी कि ऐसी अभिक्रिया जिस अभिक्रिया में कोई अभिकारक दो या दो से अधिक उत्पाद बनाता है, दो या दो से अधिक उत्पाद बनाता है, वो अभिक्रियाएं आपकी क्या कहलाती हैं? वियोजन अभिक्रियाएं कहलाती हैं। क्या कहलाती हैं बच्चों? वियोजन अभिक्रिया। आप देख रहे हैं ए एरो से पहले ए लिखा हुआ है और एरो के बाद कितने कंपाउंड हैं? दो। मतलब कोई एक पदार्थ टूट कर दो या दो से अधिक पदार्थ बनाता है तो इस प्रकार की जो अभिक्रियाएं हैं बच्चों आपकी वो कहलाती हैं आपकी वियोजन अभिक्रियाएं। तो बच्चों वियोजन अगर उष्मा के आधार पर किया जाता है, उष्मा के द्वारा किया जाता है, तो वो कहलाता है ऊष्मीय वियोजन। क्या कहलाता है? ऊष्मीय वियोजन। मतलब जब आप किसी पदार्थ को गर्म करो और गर्म करने पर वो दो या दो से ज़्यादा पदार्थों में टूट जाए तो वो कहलाता है आपका ऊष्मीय वियोजन। जैसे कि आप देख रहे हैं बच्चों F E S O four, arrow से पहले आपके पास केवल एक ही कंपाउंड है, और अगर आप एरो के बाद देखें तो F E two O three S O two S O three मतलब सल्फर डाइऑक्साइड और सल्फर ट्राइऑक्साइड और फेरिक ऑक्साइड। नाम फिलहाल बच्चों आपको याद रखने की जरूरत नहीं है, फिलहाल आप ये समझने का प्रयास करें कि एरो से पहले केवल एक ही कंपाउंड है और एरो के बाद आपके दो तीन कंपाउंड हैं। तो इस प्रकार की अभिक्रिया आपकी क्या कहलाती है? वियोजन अभिक्रिया। क्योंकि एरो के ऊपर क्या लिखा हुआ है? उष्मा अभिक्रिया या उष्मा लिखी हुई है तो ये कहलाता है उष्मीय वियोजन। मतलब उष्मा के आधार पर जब कोई पदार्थ दो या दो से नए पदार्थों में वियोजित हो जाता है तो वो अभिक्रिया आपकी कहलाती है उसमें वियोजन। दूसरी अभिक्रिया आपको देखिए बच्चों, चूना पत्थर यानी कि कैल्शियम कार्बोनेट। चूने पत्थर को जब गर्म किया जाता है तो ये सी ए ओ और सी ओ टू में कन्वर्ट हो जाता है। इन दोनों अभिक्रियाओं में अगर आप देखें बच्चों, डबल एरो का प्रयोग करें, रिवर्सिबल साइन का प्रयोग करें तो ज़्यादा बेटर रहेगा। दूसरी बच्चों, अगर विद्युत वियोजन की क्रिया या आपकी जो अभिक्रिया होती है, अगर वो वियोजन के आधार मतलब वियोजन है, अगर वो विद्युत प्रवाहित करने पर होता है तो वो वियोजन आपका क्या कहलाता है? विद्युत वियोजन कहलाता है। क्या कहलाता है बच्चों? विद्युत वियोजन कहलाता है। मैंने आपको एक डायग्राम के माध्यम से समझाया है कि जो H2O होता है, अगर आप उसमें विद्युत प्रवाहित करते हैं तो वो वापस कन्वर्ट हो जाता है H2 और O2 में, H2 और O2 में। तो वैद्युत वियोजन की क्रिया जो होती है वो कैसी होती है बच्चों कि एक पदार्थ दो या दो से ज़्यादा पदार्थों में टूट जाता है, लेकिन किसकी उपस्थिति में? वैद्युत धारा प्रवाहित करने पर। तो आपके सामने बच्चों उदाहरण है, प्रकाशीय वियोजन भी आप कह सकते हैं कि अगर वियोजन किसकी उपस्थिति में होता है, प्रकाश की उपस्थिति में, तो प्रकाशीय वियोजन कहलाता है। आप देख रहे हैं बच्चों ए जी बी आर एरो से पहले एक ही कंपाउंड है, ए जी सी एल है, एक ही कंपाउंड है, लेकिन अगर आप इस टू से कंफ्यूजन हो रहे हैं बेटा, तो ये ए जी सी एल के दो अणु हैं बच्चों, लेकिन कंपाउंड कैसा है, एक ही है। जब तक बीच में प्लस ना लगा हो तब तक वो अलग अलग कंपाउंड नहीं होंगे। तो बच्चों बात कर रहे थे हम वियोजन की, तो नेक्स्ट अभिक्रिया आपके सामने है उष्मा शोषी। वे अभिक्रियाएं जिनमें उष्मा का अवशोषण होता है, यानी कि उष्मा की आवश्यकता होती है या वो उष्मा ग्रहण करती हैं, वो कहलाती हैं आपकी उष्मा शोषी अभिक्रिया। नेक्स्ट है बच्चों विस्थापन अभिक्रिया। विस्थापन अभिक्रिया आपके सामने है। मान लीजिए बच्चों ए प्लस बी सी अगर ए की पोजीशन बी ले लेता है और बी को वहाँ से हटा देता है, तो मान लीजिए कंपाउंड क्या बनेगा बच्चों, बी अलग हो जाएगा और कंपाउंड बनेगा प्लस ए सी, यानी कि ए ने किसकी पोजीशन ले ली, बी की, बी को क्या कर दिया, विस्थापित कर दिया। तो इस प्रकार की जो अभिक्रियाएँ हैं वो कहलाती हैं आपकी विस्थापन अभिक्रियाएँ। कौन सी अभिक्रियाएँ? विस्थापन अभिक्रियाएँ। तो ऐसी अभिक्रियाएँ जिनमें देखें बच्चों एफ ई ने किसका स्थान ले लिया, सी यू का। किसका स्थान ले लिया, सी यू का, और सी यू को क्या कर दिया, अलग कर दिया, उसका विस्थापन कर दिया। तो वे अभिक्रियाएँ जब अधिक अधिक क्रियाशील तत्व कम क्रियाशील तत्व को उसके यौगिक से विस्थापित कर देता है, तो इस प्रकार की अभिक्रियाएँ आपकी विस्थापन अभिक्रियाएँ कहलाती हैं। क्या कहलाती हैं बच्चों? विस्थापन अभिक्रियाएं कहलाती हैं। नेक्स्ट इसी प्रकार के एक उदाहरण और दिया हुआ आपको, जिंक ने किसको रिप्लेस किया है, कॉपर को। तो ये अभिक्रिया भी आपकी कैसी है बच्चों, विस्थापन अभिक्रिया। किस प्रकार की अभिक्रिया है बच्चों? विस्थापन अभिक्रिया। नेक्स्ट देखें, द्विविस्थापन। ठीक बच्चों, इसकी अपोजिट अभिक्रिया है कि द्विविस्थापन कौन सी अभिक्रिया होती है जिनमें दोनों का रिप्लेसमेंट हो। जैसे बच्चों बी ए किसकी पोजीशन लेगा? एन ए की, और एन ए किसकी लेगा? बी ए की, जैसा कि आप सामने देख पा रहे हैं। तो इन अभिक्रियाओं में उत्पादों का निर्माण होता है और दोनों यौगिकों के बीच आयनों का आदान प्रदान होता है। तो द्विविस्थापन जो अभिक्रियाएं होती हैं वो अधिकांश अभिक्रियाएं आयनिक ही होती हैं। नेक्स्ट बच्चों, नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक रहेगा वो रहेगा उपचयन और अपचयन अभिक्रियाएं। इसको बच्चों हम लास्ट वीडियो में अपनी पढ़ेंगे। तो आइए एक बार फिर देख लेते हैं कि हमने कौन-कौन सी अभिक्रियाएं पढ़ी हैं अभी तक। बच्चों मैंने आपको एक उदाहरण दिया था अनुत्कर्मणीय और उत्कर्मणीय अभिक्रियाओं का। किसका बच्चों? अनुत्कर्मणीय और उत्कर्मणीय अभिक्रियाओं का। और दोनों को मैंने रिप्रेजेंट करने का तरीका आपको बताया था कि अनुत्कर्मणीय अभिक्रियाओं के लिए सिंगल एरो का रिप्रेजेंट करते हैं और उत्कर्मणीय को डबल एरो से प्रेजेंट करते हैं। तो बच्चों बात करते हैं आपकी अनुत्कर्मणीय अभिक्रियाएं। तो अनुत्कर्मणीय अभिक्रिया मैंने आपको सही उदाहरण दिया था बिल्कुल कि वे अभिक्रियाएं जो केवल एक ही डायरेक्शन में पॉसिबल होती हैं वो आपकी कहलाती हैं अनुत्कर्मणीय अभिक्रियाएं। मतलब इसका एक उदाहरण मैंने आपको दिया था कि जिस प्रकार आप दूध से दही बना सकते हैं लेकिन दही को किसी भी प्रकार से दूध में कन्वर्ट नहीं कर सकते हैं, तो इस प्रकार की अभिक्रियाएं आपकी कहलाती हैं बच्चों अनुत्कर्मणीय अभिक्रियाएं। दूसरा था बच्चों उत्कर्मणीय अभिक्रियाएं। मैंने इसका उदाहरण दिया था आपको कि पहले मिल्क से पाउडर बनाया जाता है, मतलब एक प्रोडक्ट बना लिया और ज़रूरत करने पड़ने पर उस प्रोडक्ट को दोबारा से उत्पाद में कन्वर्ट कर सकते हैं, अर्थात पाउडर से दोबारा से दूध कन्वर्ट कर सकते हैं। इसके बाद ही मैंने आपको बताया था बच्चों उष्मा के आधार पर अभिक्रियाएं दो प्रकार की होती हैं। पहला था बच्चों उष्मा क्षेपी अभिक्रिया और दूसरा था उष्मा शोषी अभिक्रिया। तो उष्मा क्षेपी का मतलब मैंने आपको बताया था बच्चों कि जिनमें उष्मा उत्सर्जित होती है वो अभिक्रियाएं कहलाती हैं उष्मा क्षेपी। क्या कहलाती हैं बच्चों? उष्मा क्षेपी, मतलब जिनमें उष्मा उत्सर्जित होती है, उष्मा प्राप्त होती है, वो कहलाती है उष्मा क्षेपी। इसके अपोजिट दूसरी अभिक्रिया ऐसी होती है जिनमें क्या होता है बच्चों? उष्मा शोषी, मतलब उष्मा का क्या होता है? अवशोषण होता है। क्या होता है बच्चों? उष्मा का अवशोषण होता है, यानी कि वो उष्मा ग्रहण करती हैं। तो इस प्रकार की अभिक्रियाएं क्या कहलाती हैं आपकी? उष्मा शोषी। और इनको पहचान करने की बच्चों सबसे सही जो तरीका है वो ये है कि जब उष्मा, अगर एरो के बाद जो उष्मा होती है अगर वो माइनस का साइन दिया होता है तो उष्मा शोषी होती है, अगर प्लस का साइन दिया हुआ है तो वो उष्मा क्षेपी होती है। बिल्कुल सिंपल सा तरीका मैंने आपको बताया। अनुत्कर्मणीय अभिक्रियाओं की पहचान सिंगल एरो लगा होगा और उत्कर्मणीय अभिक्रियाओं की पहचान बच्चों डबल एरो लगा होगा। उष्मा क्षेपी की प्लस के साथ उष्मा लिखी होगी, चाहे दो कैलोरी लिखी हो या दो हज़ार कैलोरी बच्चों, हमें उससे कोई मतलब नहीं है। लेकिन अगर वो साइन प्लस का है तो उष्मा क्षेपी और माइनस का है तो उष्मा शोषी। लेकिन होना कहाँ चाहिए बच्चों? एरो के बाद। मान लीजिए सी प्लस ओ टू इसी रिएक्शन को देखते हैं, अगर मैं यहाँ प्लस के साथ कुछ उष्मा लिख देता हूँ तो ये अभिक्रिया कौन सी हो जाएगी? उष्मा क्षेपी। भले ही मैं यहाँ पर बाईस हज़ार लिखूँ या दो हज़ार लिखूँ या दो लिखूँ, लेकिन अगर प्लस के साइन के साथ उष्मा लिखी जाती है तो कौन सी होती है? उष्मा क्षेपी।
एक बार फिर रिपीट करते हैं बच्चों, हमने क्या पढ़ा था? एक और टॉपिक जो हमने पढ़ा था वो पढ़ा था बच्चों संयोजन अभिक्रियाएं। सबसे पहले इसे हम क्या बोलते हैं? संयोजन अभिक्रियाओं को मैंने बताया था बच्चों कि हम इसे योगात्मक अभिक्रिया भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं बच्चों? योगात्मक अभिक्रिया। तो संयोजन अभिक्रिया मैंने बताया था कि सिंपल सी पहचान है बच्चों, A plus B arrow C, अगर इस तरह का कोई कंपाउंड बनता है, मतलब एरो के बाद आपका केवल एक ही प्रोडक्ट बनता है, चाहे सी के पहले दो लिखा हो या तीन लिखा हो, लेकिन ये कंपाउंड एक ही काउंट होता है बच्चों, क्योंकि ये सी के दो अणु कहलाएंगे। तो इस प्रकार की अभिक्रियाएं क्या कहलाती हैं? संयोजन अभिक्रियाएं। मतलब ऐसी अभिक्रियाएं जिनमें दो या दो से ज़्यादा अभिकारक, एरो से पहले जो लिखा जाता है बच्चों वो कहलाता है अभिकारक। तो जिनमें दो या दो से ज़्यादा अभिकारक एक नया उत्पाद बनाते हैं, केवल एक ही उत्पाद बनाते हैं या उत्पाद का अणु बनाते हैं, तो वो अभिक्रियाएं संयोजन अभिक्रियाएं कहलाती हैं। और इसके अपोजिट मैंने आपको बताया था लास्ट कि वियोजन अभिक्रियाएं। तो वियोजन का मतलब था बेटा संयोजन का जस्ट अपोजिट। आप देख रहे हैं संयोजन में भी योजन था और वियोजन में भी योजन है। तो वियोजन अभिक्रियाएं ऐसी अभिक्रियाएं जिनमें एक प्रोडक्ट मतलब ए को गर्म करने पर या ए किसी भी प्रकार से दो पदार्थों में या दो से ज़्यादा पदार्थों में परिवर्तित होता है, तो वो अभिक्रियाएं आपकी कहलाती हैं वियोजन अभिक्रियाएं। क्या कहलाती हैं बच्चों? वियोजन अभिक्रियाएं। अगर ये वियोजन एरो के ऊपर उष्मा लिखा हुआ था तो उसमें वियोजन, सूर्य का प्रकाश लिखा हुआ है तो प्रकाशीय वियोजन। अगर एरो के ऊपर आपका विद्युत धारा लिखा हुआ है या वैद्युत धारा लिखा हुआ है तो आपका वैद्युत वियोजन। क्या कहलाता है बच्चों? वैद्युत वियोजन। मतलब वियोजन अगर उष्मा के आधार पर होगा तो उष्मीय वियोजन, विद्युत के आधार पर होगा तो वैद्युत वियोजन, और प्रकाश की उपस्थिति में होगा तो प्रकाशिकीय वियोजन। और बच्चों देखते हैं आपका कि आपने क्या क्या सीखा। मान लीजिए आपके सामने C plus O two reaction लिखी हुई है, तो ये किस प्रकार की अभिक्रिया है बच्चों, संयोजन या वियोजन? तो आप देखेंगे C plus O two ने मिलकर एरो के बाद केवल एक ही कंपाउंड बनाया सी ओ टू, तो ये किस प्रकार की होगी? संयोजन अभिक्रिया। दूसरी अभिक्रिया देखते हैं C U plus O two, इसमें भी सी यू ओ बन रहा है बच्चों एरो के बाद, भले इसके आपके दो अणु बन रहे हैं बच्चों, टू सी यू ओ बन रहा है, लेकिन कंपाउंड कितना है? एक ही है। तो सी यू ओ कैसा कंपाउंड है? एक। तो ये अभिक्रिया भी कैसी है बच्चों? योगात्मक अभिक्रिया। कैसी अभिक्रिया है बच्चों? योगात्मक अभिक्रिया। अगर आप नेक्स्ट रिएक्शन देखें तो देखें C U O plus H two, बच्चों एच टू ने किसको रिप्लेस किया है बच्चों? या सी यू को रिप्लेस किया है किसने? एच टू ने। किसने? एच टू ने। तो सी यू की जगह बच्चों कौन आ गया? एच टू। तो ये कौन सी अभिक्रिया बच्चों? प्रतिस्थापन अभिक्रिया। कौन सी अभिक्रिया? प्रतिस्थापन अभिक्रिया। और इसी अभिक्रिया को हम क्या कहते हैं? विस्थापन अभिक्रिया। कौन सी बच्चों? विस्थापन अभिक्रिया। तो अभिक्रियाओं के प्रकार की डेफिनेशन आपके एग्जाम में इतनी ज़्यादा नहीं आती है, एक डेफिनेशन आपसे पूछी जाएगी, लेकिन बच्चों इसमें टेक्निकल क्वेश्चन जो बनता है वो ये बनता है कि आपको रासायनिक अभिक्रियाओं की पहचान होनी चाहिए। तो नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि रासायनिक अभिक्रियाओं की पहचान आप किस प्रकार से करते हैं।
और <clears throat> आज की वीडियो बच्चों हम यहीं पर समाप्त करते हैं। तो वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। और इसी प्रकार की हमारी वीडियो जानने के लिए बेल आइकन बेल आइकन पर क्लिक करें और हमारे चैनल को।